नमस्कार दोस्तों, आप सभी को मेरे चैनल STOCK MARKET ANALYSIS पर स्वागत करता हूं। और आज के लिए मैंने काफ़ी सारे लेवल्स बताए थे, चार पांच स्टॉक्स, चार स्टॉक्स मैंने दिए थे। शायद आपको याद होगा State Bank of India, IndusInd Bank, Tatasteel और टाटा केमिकल्स मैंने दिया हुआ था। काफ़ी सारे स्टॉक्स पर आपने अच्छा पैसा कमाया, जैसे कि Tatasteel हो गया, IndusIndbank हो गया, SBI पे भी थोड़ा बहुत कमा लिया आपने, टाटा केमिकल्स पे भी कमाया। और मैंने टेलीग्राम पर भी दिया हुआ था और मेरे जो पेड सर्विस में है उनको भी काफ़ी अच्छे स्टॉक्स मैंने दिए हुए थे, जैसे कि आ, आपका हैप्पीएस्ट माइंड हो गया तो वो तो ले ही नहीं पाए, बट आपका एंजल ब्रोकिंग हो गया या फिर आपका श्रीराम ट्रांसपोर्ट में थोड़ा बहुत भी कमाया हमने। उसके साथ साथ आपका इन्फोसिस में भी काफ़ी अच्छा कमाई हुआ। तो काफ़ी सारे शेयर्स में आपने प्रॉफिट अच्छा कमाया। अगर आपको लग रहा है कि नहीं आ, मैं सही आपको Analysis करके दे रहा हूँ, अगर मेरा वीडियो पसंद आता है आपको, मेरा लेवल्स पसंद आते हैं, अगर अच्छी बहुत है, प्लीज़ वीडियो को लाइक करिए और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करके रखिएगा। चलिए डायरेक्टली चलते हैं लेवल्स के ऊपर और प्लीज़ वीडियो को स्किप मत करिए, शुरू से आखिर तक देखिए। काफ़ी मेहनत करके आप लोग के लिए वीडियो बना रहा हूँ, बट आप अगर आप लोग वीडियो नहीं देखोगे तो प्रॉब्लम्स आपके लिए होगा, क्योंकि मुझ मेरे लिए कुछ नहीं है। मुझे पता है कहाँ पर सपोर्ट है, कहाँ पर रेजिस्टेंस है, उस हिसाब से मैं कल ट्रेड करा सकता हूँ। बट आप ट्रेड करने के लिए आप लेवल्स देख रहे हो, वीडियो देख रहे हो, इसका मतलब आपको नोट करके ज़रूर रखना चाहिए। चलिए, कैंडल ख़राब बना है, जैसे कि एक हैमर जैसा बना है, आप देख आपको देखने को मिला होगा। बट मैं एक चीज़ के ऊपर बिलीव करता हूँ, कैंडल अगर जितना भी ख़राब है, अच्छा है, कोई भी नहीं है, बट सपोर्ट रेजिस्टेंस के हिसाब से मैं ट्रेड करता हूँ। यानी कि अगर लेवल्स के ऊपर सस्टेन होता है, ब्रेक नहीं करता है, तो डेफिनेटली आपको प्रॉफिट कमा सकते हो। स्टार्ट करते हैं डायरेक्टली सपोर्ट रेजिस्टेंस से और पहले सपोर्ट देखते हैं सपोर्ट कहाँ पर है। सपोर्ट है आपका है 1050। अगर IndusIndbank 1050 के नीचे सस्टेन करेगा, <coughs> सॉरी, एक छोटा सा टारगेट रहेगा, पहला टारगेट 1044, उसके नीचे चलता है 1035 और उसके नीचे भी चलता है 1026। यहाँ तक आपको काफ़ी बढ़िया टारगेट देखने को मिलेगा। ध्यान रखिए, अगर IndusIndbank 1050 के नीचे सस्टेन करता है आप लोग सेल कर सकते हो। पहला टारगेट रहेगा 1044, दूसरा टारगेट रहेगा 1035 और तीसरा रहेगा 1026। यहाँ तक आपको टारगेट रहेगा। रेजिस्टेंस की बात अगर कहूँ, रेजिस्टेंस रहेगा 1058 70 पैसा। जैसे ही 1058 70 पैसा के ऊपर चलता है बाय कर सकते हो। पहला टारगेट रहेगा 1067 40 पैसा, दूसरा रहेगा 1075 70 पैसा, तीसरा आपको यहाँ पर 1084 यहाँ तक भी टारगेट रहेगा। और पहले भी कहा हुआ है 1100 और 1116 यहाँ तक भी टारगेट आपको IndusIndbank में देखने को मिल सकता है।
गाइस अगर लेवल्स अच्छे लगे हो, अगर आपको लग रहा है कि यहाँ पर प्रॉफिट कमा सकते हो तो प्लीज़ लेवल्स नोट करके कल ट्रेड कर सकते हो। और साथ ही साथ किसी को अगर फ्री टेलीग्राम चैनल पर ज्वाइन करना है तो आप लोग ज्वाइन करने के लिए लिंक डिस्क्रिप्शन पे है, जाके चेक करके ज्वाइन कर सकते हो। किसी को भी अगर मेरे पेड सर्विस में भी ज्वाइन करना है, आपका डिस्क्रिप्शन पे टेलीग्राम का लिंक है, ज्वाइन कर लीजिए, या फिर मैं नंबर शेयर कर देता हूँ आपको, आप लोग वहाँ मुझे कांटेक्ट करके आप लोग मेरे पेड सर्विस ज्वाइन कर सकते हो। चलिए नेक्स्ट आपका रहेगा श्रीराम ट्रांसपोर्ट। देखिए श्रीराम ट्रांसपोर्ट में काफ़ी अच्छा मोमेंटम देखने को मिला है, बट एक चीज़ मैं एक चीज़ कंफर्म करना चाहता हूँ, जब तक ये फोर्टीन, फोर्टीन सिक्सटी फाइव हो गया या फोर्टीन सिक्सटी फाइव के ऊपर सस्टेन नहीं करेगा तब तक हम लोग इसके ऊपर बड़ा मोमेंटम एक्सपेक्ट नहीं कर सकते। बट एक चीज़ मैं ज़रूर बताना चाहता हूँ, जो लेवल्स मैं बता रहा हूँ वो लेवल्स फॉलो करिएगा, डेफिनेटली कल पैसा बनेगा। हो सकता है ये कल रेजिस्टेंस से नीचे आने की कोशिश करे या फिर रेजिस्टेंस के ऊपर सस्टेन करेगा, तो नेक्स्ट जो भी लेवल्स है मैं आपको वो लेवल्स दे देता हूँ, आप उसी हिसाब से आप टारगेट बना सकते हो। वहाँ पर पहले सपोर्ट पे चलते हैं। सपोर्ट रहेगा one four four zero, fourteen hundred forty का सपोर्ट रहेगा। अगर Shriram transport fourteen hundred forty rupees sixty पैसा के नीचे सस्टेन करता है, आप लोग सेल कर सकते हो। पहला टारगेट रहेगा fourteen hundred twenty eight forty पैसा, दूसरा रहेगा fourteen hundred sixteen twenty five पैसा। आपकी जानकारी के लिए दोबारा बता देता हूँ, अगर Shriram transport fourteen hundred forty rupees sixty पैसा के नीचे सस्टेन करता है, आप लोग सेल कर सकते हो। पहला टारगेट रहेगा fourteen hundred twenty eight forty पैसा, दूसरा रहेगा fourteen hundred sixteen twenty five पैसा। रेजिस्टेंस की बात अगर कहूँ, रेजिस्टेंस आपका रहेगा 1465 के ऊपर सस्टेन करता है, बाय कर सकते हो। पहला टारगेट रहेगा 1475, दूसरा रहेगा 1494, तीसरा टारगेट आपका रहेगा करीबन 1500 के ऊपर। आपको दो टारगेट रहेंगे 1510, 10, 15 के आसपास और, और एक जाके आपको ट्वेंटी, 1529 के आसपास। जो लेवल्स थे मैंने आपको क्लियरली बता दिया हूँ, ध्यान से ये लेवल नोट करके आप लोग ट्रेड कर सकते हो। 1465 आपके लिए मेन रेजिस्टेंस है, जैसे क्रॉस करेगा 1475, 1494, ये दो टारगेट तुरंत अचीव होने के चांसेस ज़्यादा है यहाँ पर। तो गाइस प्लीज़ अगर किसी को फ्री टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना है, अगर पेड चैनल पेड सर्विस भी ज्वाइन करना है तो मुझे आप लोग कांटेक्ट करिए, आप लोग को पेड सर्विस के रिगार्डिंग सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। और फ्री टेलीग्राम अगर आपको फ्री में ट्रेड करना है, थोड़ा बहुत मैं डेली मंथ वीकली दो तीन दिन में ट्रेड देता हूँ वहाँ पर फ्री में, तो अगर चाहते हो तो आप लोग मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हो, वहाँ पर कुछ लेवल्स देता हूँ, आप लोग ट्रेड कर सकते हो।
चलिए नेक्स्ट आपका रहेगा Tatasteel. देखिए Tatasteel में हमने कुछ एनालिसिस किया था और आपने देखा होगा Tatasteel में काफ़ी अच्छा मोमेंटम हुआ, काफ़ी अच्छा पैसा बना। हमने <clears throat> Tatasteel में सुबह ही टेलीग्राम चैनल पर भी काफ़ी सारे लोगों को दिया था मैंने थर्टी थर्टी एट के आसपास बाइंग करने के लिए काफ़ी सारे लोगों को मैंने सजेस्ट किया था। काफ़ी सारे लोगों ने ट्रेड लिया और काफ़ी अच्छा प्रॉफिट। I think हमने ट्वेल्व फिफ्टी तक टारगेट हमने प्लान किया था, ट्वेल्व फिफ्टी वो एग्जिट पहले ही टारगेट अचीव हो गया था। बट हमारा टारगेट आज के लिए कहाँ तक था? एक ट्वेल्व फिफ्टी एट सॉरी हमारा टारगेट था twelve forty seven seventy, twelve fifty eight, twelve seventy eight. Twelve seventy eight तो नहीं आया बट ट्वेल्व सिक्सटी फाइव सिक्सटी पैसा डेफिनेटली आया है। ठीक है, चलिए हमारा फिफ्टी एट तक टारगेट आप पहले प्लान करिए और बाकी सात रुपये आपको एक्स्ट्रा मिल रहा है। अगर आप चाहो तो वो सेवन रुपीज़ कैरी कर सकते हो या फिर आप लोग एग्जिट कर सकते हो। बट यहाँ पर कल के लिए क्या हो सकता है, कल कौन से लेवल्स पर आप उसको ट्रेड कर सकते हो वो देखेंगे। सपोर्ट रहेगा आपका Tatasteel का twelve fifty one seventy five पैसा कल के लिए। जैसे twelve seventy five sorry twelve hundred fifty one seventy five पैसा के नीचे अगर सस्टेन करता है Tatasteel, आप लोग आ, सेल कर सकते हो। पहला टारगेट रहेगा twelve seven thirty seven seventy पैसा और ट्वेल्व नाइनटीन, यहाँ तक आपको काफ़ी बड़े टारगेट देखने को मिलेगा। और <clears throat> जी twelve fifty one seventy five पैसा सपोर्ट है, उसके नीचे जाए तो सेल करिए twelve thirty seven seventy, twelve nineteen, यहाँ तक दो टारगेट रहेंगे। और रेजिस्टेंस की बात अगर कहूँ, रेजिस्टेंस रहेगा ट्वेल्व सिक्सटी फाइव एटी पैसा। जैसे ही आज के डे हाई के ऊपर चलता है बाय कर सकते हो। पहला टारगेट रहेगा ट्वेल्व सेवेंटी एट, दूसरा रहेगा ट्वेल्व नाइन्टी और ज़रूरत पड़ने पर थर्टीन हंड्रेड के आसपास भी ये जाने की कोशिश करेगा। और मेरे ख्याल से तो उसको जाना चाहिए क्योंकि एक बड़ा हाई यहाँ पर बनाने की कोशिश मार्केट डेफिनेटली करेगा। I hope जो लेवल्स था मैंने बता दिया, प्लीज़ लेवल्स नोट करके आप लोग ट्रेड कर सकते हो। और प्लीज़ वीडियो पसंद आने पर वीडियो को लाइक करके चैनल सब्सक्राइब करिए। उसके साथ साथ टेलीग्राम चैनल अगर ज्वाइन करना चाहते हो, free Telegram channel link description पे है, एक बार चेक करके ज्वाइन कर लीजिए। चलिए नेक्स्ट आपका रहेगा State Bank of India. State Bank of India पे हमने थोड़ा एक्सपेक्ट किया था कि आज एक बड़ा मोमेंटम हो, बट आ, हमारा रेजिस्टेंस को ही उसने क्रॉस नहीं कर पाया। एनीवे anyway, जहाँ पर ओपन हमारा रेजिस्टेंस से नीचे आया, बट एक चीज़ रेजिस्टेंस से सपोर्ट तक डेफिनेटली आया है, आप लोग ने पैसा ज़रूर कमाया होगा। तो देखते हैं और यहाँ पर क्या हो सकता है। पहला एक चीज़ आपको <clears throat> हर वक्त मैं बोलता हूँ कि अगर मार्केट रेजिस्टेंस के आसपास खुल जाता है ना, आप रेजिस्टेंस को फोकस रखिए कि वो रेजिस्टेंस ब्रेक करता है या नहीं करता है। अगर ब्रेक करता भी है तो उसके ऊपर सस्टेन नहीं करेगा तो सेल कर सकते हो, अगर सस्टेन करेगा तो बाय डेफिनेटली। तो ये चीज़ आप लोग को फॉलो करना है।
और कल के लिए क्या हो सकता है वो देखेंगे हम लोग। और स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का सपोर्ट रहेगा फोर थर्टी वन थर्टी पैसा। जैसे ही फोर थर्टी वन थर्टी पैसा के नीचे सस्टेन करता है State Bank of India, sell कर सकते हो। पहला टारगेट रहेगा four twenty nine sixty five पैसा, दूसरा टारगेट रहेगा फोर ट्वेंटी सिक्स फोर्टी पैसा। आपकी जानकारी के लिए दोबारा बता देता हूं, अगर स्टेट बैंक ऑफ इंडिया 431.30 पैसा के नीचे सस्टेन करता है, सेल कर सकते हो। पहला टारगेट रहेगा 429.65 पैसा, दूसरा रहेगा 426.40 पैसा। रेजिस्टेंस की बात अगर कहूँ, रेजिस्टेंस रहेगा 432.95 पैसा। जैसे ही 432.95 पैसा के ऊपर सस्टेन करता है, बाय कर सकते हो। पहला टारगेट रहेगा 435.40 पैसा और 437.40 पैसा। यहाँ तक आपको काफ़ी अच्छा टारगेट देखने को मिलेगा। आपकी जानकारी के लिए दोबारा बता देता हूँ, अगर स्टेट बैंक ऑफ इंडिया 432.95 पैसा के ऊपर सस्टेन करेगा, बाय कर सकते हो। पहला टारगेट रहेगा 435.40 पैसा, 437.40 पैसा। यहाँ तक आपको काफ़ी अच्छा टारगेट देखने को मिलेगा। तो गाइस, जो भी सपोर्ट रेजिस्टेंस थे मैंने आपको क्लियरली सारे लेवल्स बता दिया। अगर आपको वीडियो पसंद आ गया होगा, वीडियो को लाइक करके चैनल सब्सक्राइब करिए और साथ ही साथ, अ, बेल आइकन नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिएगा, क्योंकि जो भी वीडियो मैं अपलोड करता हूं तुरंत आपको नोटिफिकेशन के थ्रू आपको पता चले और आप लोग ट्रेड ले सको। साथ ही साथ किसी को अगर फ्री टेलीग्राम चैनल पर ज्वाइन करना है, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन पे दे दिया हूँ, एक बार चेक करके ज्वाइन कर लीजिए। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।